जिस औरत के अंदर यह गुण होता है वह माता लक्ष्मी का रूप होती हैं। उनका कदम आपके घर में पड़ते ही आपका घर स्वर्ग में बदल जाता है। तो चलिए जानें कि औरतों के वह गुण कौन से हैं जो उन्हें माता लक्ष्मी का रूप बनाती हैं। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो आपको पता ही है, चाणक्य जी बहुत बड़े नीतिकार थे। नीतिकार के साथ साथ वे बहुत बड़े ज्ञानी भी थे। उन्होंने बताया कि जिस स्त्री के अंदर यह गुण होता है वह बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली होती हैं। तो चलिए जानें सबसे पहला गुण, जिस स्त्री के दोनों आंखें भूरी हो, भूरी आंखें वाली औरतें बहुत भाग्यशाली होती हैं। उनके घर में आने से घर में धन का भंडार आ जाता है, पैसे की कभी किसी प्रकार की तंगी नहीं आती। दूसरे नंबर पर लंबे बाल वाली औरत, लंबे बाल वाली औरत बहुत भाग्यशाली होती हैं। उनके घर में आने से आपके घर के सारा बुरा साया, सारा काला साया दूर भाग जाता है। किसी भी प्रकार के भूत प्रेत आपके घर में नहीं रह जाते। अगर आपके घर में किसी औरत के बाल लंबे हैं, लटके हुए गाल, जिस औरत के गाल लटके हुए होते हैं वे बहुत ज़्यादा भाग्यशाली होती हैं, क्योंकि उनके ऊपर कुबेर महाराज और माता लक्ष्मी का दोनों का साथ साथ आशीर्वाद रहता है। बड़े स्तन वाली औरत, जिस औरत के स्तन बड़े होते हैं, बड़े स्तन वाली औरत बहुत भाग्यशाली होती हैं। वे माता दुर्गा का रूप होती हैं। वे आपके घर में कभी भी किसी भी प्रकार का कष्ट नहीं आने देती। पांचवें नंबर पर बड़े बैक वाली औरत, जिस औरत के बैक बड़े होते हैं वह बहुत ही ज़्यादा भाग्यशाली मानी गई हैं। उनके अंदर संपूर्ण ज्ञान भरा होता है और वह आपके परिवार को बहुत ही अच्छी तरीके से चलाती हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको यह छोटी सी जानकारी पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों रिलेटिव में शेयर करें। Bye bye friend.